नमस्कार दोस्तों, आपकी अपने virtual Lab चैनल पर आपका स्वागत है। आज हमारा सिक्स क्लास का, छठी क्लास का एक नया चैप्टर, दूसरा चैप्टर शुरू होता है जिसका नाम है Components of food. फूड के अलग-अलग जो एलिमेंट्स हैं उसको हम सीखने जा रहे हैं ये आपकी सिक्स स्टैंडर्ड की दूसरे चैप्टर में। और यहाँ पहली एक्टिविटी जो है वो हमने ली है common meals of different region and state. आप कोई भी अलग-अलग एरिया में रहते हैं, अलग-अलग रीजन में रहते हैं, अलग-अलग स्टेट वाले जो है वो अपने अपने एक अलग फूड की पेक्युलरिटी होती है, अपनी अपनी एक फैशन से वो खाना खाते हैं। तो वो मील क्या है अलग-अलग, तो दो यहाँ दिए गए हैं एग्जाम्पल आपकी समझ के लिए कि ये पंजाबी लोग हैं वो क्या करेंगे, तो ग्रेन में वो क्या-क्या खाएंगे, तो यहाँ मकाई है जिसका वो लोग रोटी करते हैं। फिर दाल मीट की अगर क्लासिफिकेशन हम देखें तो उसमें क्या है, राजमा मोस्टली। वेजिटेबल्स में ज़्यादातर वो लोग क्या खाते हैं, सरसों। और अदर्स में कर्ड है, घी है, दही है, बहुत कुछ होता है अदर्स में। इसी तरह ये आंध्र प्रदेश का एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। अभी ये एक्टिविटी में दोस्तों आपको अपने हाथों से यहाँ सब भरना है, यहाँ सब लिखना है। गुजराती है, राजस्थानी है और तमिल है, यहाँ तीन हमने आपके लिए रखे हैं और ये तीनों आपको अपने हाथों से फिलअप करना है। तो यहाँ गुजराती पर जैसे कि आप अपना माउस लाएंगे तो आपको सिर्फ वहाँ माउस है तब तक ही दिखाई देगा, बाकी आपको सब याद करके लिखना पड़ेगा कि ये ग्रेन क्या है, दाल मीट क्या है, वेजिटेबल क्या है और अदर्स क्या है। तो ये गुजराती पर हम मैं माउस ला रहा हूँ, ये देखिए, ये गुजराती लोगों का जो है वो रेगुलर मील है, उसका खाना है। तो ये खाने में ये, ये लोग क्या-क्या खाते हैं ये आपको थोड़ा याद कर लेना है और बाद में यहाँ आपको लिखना है कि जैसे कि ग्रेन है तो ग्रेन में क्या होता है, तो सबसे पहले होता है वीट। वीट का क्या बनता है, तो रोटी या तो चपाती, जो भी आप लिख ले। तो इस तरीके से ग्रेन में यहाँ क्या-क्या आपको दिखाई पड़ रहा है ये आपको बरोबर याद कर लेना है कि ग्रेन से बनी हुई चीज़ें क्या-क्या है। उसके बाद आपको याद करना है कि दाल मीट वगैरह क्या है। ये दाल मीट वगैरह जो कुछ है वो भी आप याद कर लीजिए।
वेजिटेबल्स बहुत है, ये देखिए वेजिटेबल्स, तो कौन सी सब्जी यहाँ आपके सामने दिखाई पड़ रही है वो भी यहाँ लिखना है और बाद में अदर्स लिखना है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन होती है तो यहाँ हमने रिप्लाई दिया हुआ है, ये क्वेश्चन मार्क पर आप क्लिक करेंगे तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों ये रिप्लाई आपको पहले नहीं देखना है, एकदम ऑनेस्टली आपको ये एक्टिविटी अपने हाथों से करनी है, उसके बाद आप रिप्लाई से उसको टैली कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल एक्टिविटी हमने देखी छठे स्टैंडर्ड की सिक्स क्लास की सेकंड चैप्टर की पहली एक्टिविटी, जिसका नाम था common meals of different region and state. तो दोस्तों we hope you enjoy the video. Thanks a lot for watching the video. बहुत जल्दी दूसरा एक एक्टिविटी लेकर हम आपके पास आएंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। Thank you very much.